Hello everyone, welcome to vblawclasses। आज मैं आपको एक तरीका बताऊंगी जिससे कि आप जितने भी आपके सेक्शंस हैं, ऑर्डर्स हैं सीपीसी के और आर्टिकल्स हैं आपके constitution के, आप उनको इजीली याद कर सकते हो। और अगर आप ऐसे करोगे तो आप कभी भी अपने सेक्शंस, ऑर्डर्स और आर्टिकल्स नहीं भूलोगे, क्योंकि इतने ज़्यादा ये सेक्शंस, ऑर्डर्स और आर्टिकल्स हो जाते हैं जुडिशरी के एग्जाम में कि हम परेशान हो जाते हैं कि हम इनको कैसे याद रखें। सो let's see कि सपोज आपने इंडियन एविडेंस एक्ट को पढ़ना स्टार्ट किया है, ठीक है। सपोज आपने, अ, 31 इसके आप सेक्शंस कर चुके हो, 31 सेक्शंस आपने अभी रीड कर लिए हैं। तो आपने सेक्शंस को कैसे याद करना है, आपने एक बार तो 31 सेक्शंस आपने पढ़ लिए, ठीक है। फिर आप क्या करोगे, अपने बेयर एक्ट को आपने बंद कर देना है, ठीक है। आप इसने बेयर एक्ट को बंद करना और एक नोटबुक लेना अपनी और उस पर आप लिखना स्टार्ट करना। कैसे कि ये कब कमेंस हुआ था, ठीक है, कब फोर्स में आया था, कब फोर्स में आया था, 1 सितंबर 1872 को, ठीक है। और इसकी जो डेफिनेशंस हैं वो कौन से उसमें दी हुई हैं सेक्शन में, it is given in section 3। तो अपने आप, अपने आप उनको आप लिख के याद करना। फिर सेक्शन 6 में जो इंपॉर्टेंट है आपको वो सेक्शंस मैंने आपको पहले ही बताया था कौन कौन से इंपॉर्टेंट हैं। सेक्शन 6 में क्या दिया हुआ है, रेस जेस्टे, ठीक है, रेस जेस्टे सेक्शन 6 में दिया हुआ, और इसका मतलब क्या होता है, part of the same transaction, part of the same transaction, ठीक है। ऐसे इसको आपने लर्न करना है। फिर हमारा आ जाता है सेक्शन 7। सेक्शन 7 आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, मैंने आपको पहले भी बताया था, ठीक है। उसके बाद सेक्शन 8 है। सेक्शन 8 में क्या है, प्रीवियस और सब्सिक्वेंट, ठीक है, कंडक्ट उसमें बताया हुआ है, वो आपको याद करना है, ठीक है। मोटिव प्रिपरेशन के बारे में उसमें बताया हुआ है, ठीक है, प्रीवियस और सब्सिक्वेंट कंडक्ट ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद 10 में क्या है, सेक्शन 10 में क्या है, कॉन्स्पिरेसी के बारे में दिया हुआ है, ठीक है, वो आपको पता होना चाहिए कि कौन सा सेक्शन इंडियन एविडेंस एक्ट में, ठीक है, कॉन्स्पिरेसी के बारे में जिक्र किया हुआ है। उसके बाद प्ली ऑफ एलिबाई कौन से सेक्शन में है, आप ऐसे अगर लिख के आप अपना, ठीक है, लर्न करोगे इनको तो आप कभी भी अपने सेक्शंस नहीं भूलोगे। ऐसे करके आप बनाना, मैंने तो आपको रफली बना के दिखाया है, इससे आपके क्या होंगे, आपके नोट्स भी बन जाएंगे प्री के लिए, ठीक है। सेकंड थिंग आपको याद रहेगा और नेक्स्ट टाइम जब भी आप रिवाइज करोगे तो आप अपनी नोटबुक निकाल के रिवाइज कर सकते हो। इंपॉर्टेंट सेक्शंस और क्रक्स लिखने हैं आपको, छोटे-छोटे आपको शॉर्ट नोट्स बना लेने हैं, ठीक है। ऐसे करके आप इनको लर्न कर सकते हो। This is the only way जिससे कि आपको याद हो सकता है। जब भी हम कुछ, ये ह्यूमन नेचर है, जब भी हम कुछ लिख के पढ़ते हैं या फिर उसको रिवाइज करते हैं, ठीक है, तो हम कभी भी नहीं भूलते हैं, तो वो हमें मेमोराइज होता चला जाता है, ठीक है। अगर आप ऐसे एक बार पढ़ के देखो और मुझे ज़रूर बताना, ठीक है, आपको कि ऐसे इस वे से आपको याद हो रहा है या नहीं हो रहा है।
अभी भी आप वीडियो, जब भी आप वीडियो देखोगे, ठीक है, आप उसके बाद क्या करना, जो आपने सब्जेक्ट किया है, ठीक है, वो सब्जेक्ट को रिवाइज करना, उसको बंद कर देना। चाहे जैसे आपने रात को पढ़ा उस सब्जेक्ट को, चाहे रात को ऐसे मत लिख के देखना, सुबह जब उठोगे फ्रेश माइंड के साथ आप इसको ऐसे लिख के देखना, किसी भी सब्जेक्ट को ऐसे स्टार्ट करना, ठीक है। उससे क्या आपको पता चलेगा कि आपको कितना का याद है, कितना का आपको याद नहीं है, ठीक है। जो आपको नहीं याद है तो आप उसको दोबारा रिवाइज कर सकते हो, फिर अगेन उसको लिख के देखना, ठीक है। ऐसे करके आपके एक तो नोट्स बनते जाएंगे और आपकी रिवीजन होती चली जाएगी। This is the only way to learn sections, orders and article. और कोई भी फंडा नहीं है, कोई भी तरीका नहीं है। आप कितना मर्जी कर लो कि मैं ऐसे ट्रिक्स कर लेती हूँ, क्योंकि इतने ज़्यादा लेंथी सब्जेक्ट्स हैं, CPC, CrPC, IPC, Hindu law, contract, ठीक है, इनमें इतने इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं जो डायरेक्ट कई बार बहुत क्वेश्चंस आ जाते हैं और उनमें क्या है, स्कोर, स्कोर करना इजी है अगर आपको डायरेक्टली सेक्शंस पता होंगे तो। याद करने का आपको तरीका पता ही होना चाहिए और this is the only way, ठीक है। और आ, मैंने आपको बताया था कि और जो प्री का एग्ज़ाम है, प्री के एग्ज़ाम के लिए फॉर प्री एग्ज़ाम आपको सेक्शंस और आर्टिकल्स तो आपको याद करने ही पड़ेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स और इम्पोर्टेंट ऑर्डर्स तो आपको याद करने ही पड़ेंगे और कोई वे नहीं है एग्जाम को क्लियर करने का। For pre exam master your bare acts, master your bare acts, ठीक है, और कोई वे नहीं है प्री एग्जाम को क्लियर करने का। So this is the only funda. I hope आपको ये मेरी ट्रिक अच्छी लगी हो, आपको करके देखना और मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में कि आपको ये वे कैसा लगा, ठीक है। Thank you guys for watching the video. Do subscribe the channel, like the video. Bye bye, take care.